हेलो फ्रेंड्स में रितु व्यास आप देख रहे है रितु दिसा रेसिपी हमारे चेल पर आपका हर्दिक हर्दिक स्वागत थे आज हमने बनाया है बुंदी राहिता बुंदी राहिता बनाने में बहुत आसान होता है आपने माई चेल को अभी तक लाइक और नहीं किया है तो प्लीज आप हमाई चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करना ना भूलें यह दिखने में इतना सुन्दर लग रहा है इसका जो स्वाय दे वह भी बहुत लाजवाब रहता है चलिए हम बुंदी रायता बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं बुंदी रायता बनाने की लिए हमने एक दिन पहले दई को अच्छी तरीके से जमाया था सबसे पहले हम लेंगे रायती हमारे एक दम फ्रेश होना चाहिए अब हम दाई को अच्छी तरीके से फेटेंगे जिससे हमारे तो दाई अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा जब हम रायता बनाएंगे तो ये बिल्कूल एक जिसा रहेगा आप देख सकते हैं हमने किस तरीके से दाई को फेटाएं अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे अब हम दई में डालेंगे 4 चमब सकर सकर आप अपने टेस्ट के कोडिंग डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे आधी चुटकी हिंग अब हम इसमें डालेंगे भूना हुआ जीरा पाउडर अब हम इसमें डालेंगे आधी चमबच, काला नमक आधी चमबच हम इसमें डालेंगे साधारन नमक इन सभी को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे हम सकर को भी अच्छी तरीके से इसमें मिक्स करेंगे अब हम इसमें डालेंगे बूंदी बुंदी को चारो तरह पच्ची तरीके से फिलाते हुए डालना है अब हम इसमें डालेंगे हरे धन्या पत्ती पत्ती डालने से इसका जो टेस्ट है वो भी लाजवाब बन जाता है और देखने में भी यह बहुत सुन्दा लगता है हमारा बुंदी रायता बनके रेडियो चुका है आप हमारी रेसिपी से बुंदी रायता बनाएके जरूर देखिए आप इस रायते को पूड़ी पराटे के साथ खाईए आप इसको डेली रूटिन के साथ भी खा सकते है आप देख सकते हैं यह दिगने में बहुत सुन्दा लग रहा है बुंदी राइत बनाने के लिए आप इसेज ध्यारन रखिए दई हमारा फ्रेश होना चाहिए यह इसको आप एक दिन पहले ही जमाईए ताकि जब आप बुंदी राइत बनाएंगे तो हमारा जो टेस्ट है बहुत ही लाजवाब रहेगा आप देख सकते हैं हमने दई एक दिन पहले जमाया था दिखने में इतना सुन्दा लग रहा है टेस्ट इसका बहुत अच्छा लगता है दई हमारी सेट के लिए बहुत लाबदायक होता है यह हमारी पाचन सकती को भी बढ़ाता है बुंदी रेशीपी से संबन्दित अप सभी प्रकार की जानकरी के लिए आप हमारी चैनल को विजिट कीजिए आंप रैसीपी से संबन्दित सभी प्रकार के वीडियो हमाई चैनल पर उखलब देखा बोध बहुत धन्यवाद थेंक यू हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई रैसीपी वीडियो के साथ बाबाई